Hello guys, welcome back to my YouTube channel Study With Jyoti. तो आज हम देखने वाले एग्जाम्पल बेस्ड ऑन कोरिलेशन। तो अभी तक हमने क्या करा है कोरिलेशन में, कोरिलेशन का फॉर्मूला देखा है, कंप्लीट डेफिनेशन, ब्रीफली इसको समझा है क्या होता है कोरिलेशन, है ना। एंड उस पर बेस्ड हमने लिमिट भी देखी थी कि लिमिट हम कैसे निकालते हैं, पूरा डेरिवेशन कैसे करते हैं, और थ्योरम्स भी हमने देखे इसकी, अ, थ्योरम 1 एंड थ्योरम 2, और एक कोरोलरी टाइप मतलब एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी देखा था विद एग्जाम्पल, मतलब कि कॉन्वर्स ट्रू होता है नहीं होता है, इंडिपेंडेंट वगैरह का ये रिजल्ट हमने देखा था। ठीक है, तो आज हम इसमें देखने वाले हैं दोनों टाइप के एग्जाम्पल देख लेंगे एक ही क्वेश्चन में। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप कोरिलेशन में अभी स्टार्टिंग में मूव कर रहे हो तो ये एग्जाम्पल सबसे, अ, बेसिक वाला है कि आपको ये तो आना ही आना चाहिए, उसके बाद आप हायर लेवल के कोरिलेशन क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। ओके, तो इसमें जो हमारी स्टेटमेंट है क्वेश्चन की वो क्या है कि calculate the correlation coefficient for the following heights in inches, मतलब जो हाइट्स दी हुई है वो आपको इंचेस में दी हुई है, किस किस की, of fathers and their sons, मतलब कि फादर्स है बहुत सारे और उनके बेटे वगैरह हैं। ठीक है, तो उनकी जो आपको हाइट्स दी हुई है, मतलब हमने फादर्स को मान लिया एक्स एंड, uh, सन्स को मान लिया वाई, तो इनमें हमें हाइट्स गिवन है एज 65, 66 एंड और मतलब सो ऑन, पूरे ये हमें दी हुई है। तो हमें निकालना क्या है यहाँ पे, कोरिलेशन कोफिशिएंट। तो सबसे पहले तो आपको कोरिलेशन कोफिशिएंट का जो है फॉर्मूला पता होना चाहिए। ठीक है, फॉर्मूले के बाद फिर तभी आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो जो कोरिलेशन का मतलब जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, are of x Y, मतलब आर से हम डिनोट करते हैं कोरिलेशन को। इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास covariance of x comma y upon में सिग्मा एक्स सिग्मा वाई। ठीक है, ये हमारे पास जो है फॉर्मूला होता है। तो अब देखो यहाँ पे हमारा यूज क्या क्या हो रहा है, covariance and sigma x sigma y, that is standard deviation, या फिर आप डायरेक्ट सिग्मा एक्स का स्क्वायर और स्क्वायर रूट भी लिख सकते हो, तो मतलब कि वेरिएंस का स्क्वायर रूट। ओके, तो यहाँ पे मतलब आपको ये चीजें निकालनी पड़ेगी पहले कि कोवेरिएंस कैसे निकालते हैं और सिग्मा एक्स सिग्मा वाई कैसे निकालते हैं। तो अब आपको कोवेरिएंस का भी फॉर्मूला पता होना चाहिए कि क्या होता है। कोवेरिएंस के फॉर्मूला हमारा क्या होता है, sigma x y I going from 1 to N, ठीक है, यहाँ पे हमारा 1 अपॉन में एन आ जाता है, minus x bar y bar, ये हमारा किसका फॉर्मूला होता है, कोवेरिएंस का। और यहाँ पे हमारा सपोज एक्स आई वाई, मतलब वो आप समझ ही जाओगे इतना तो, ठीक है। तो ये हमारा जो है कोवेरिएंस का फॉर्मूला होता है। तो मतलब कि हमें ये सारी वैल्यूज चाहिए, एक्स वाई का मल्टीप्लीकेशन करके इसका summation and x bar and Y bar, ठीक है। तो ये सारी वैल्यूज कैलकुलेट करने के लिए हम अलग-अलग निकालेंगे तो बहुत कॉम्प्लिकेट पड़ जाएगा, तो बेटर है कि हम इसमें टेबल फॉर्म करें, राइट। तो चलो अब इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं गाइस हम। तो यहाँ पे क्या है, to calculate the correlation coefficient we have to find the covariance and variances of x and Y, जो मैंने अभी जस्ट बताया, ठीक है। एंड इसके लिए हमें क्या फॉर्म करनी पड़ेगी, टेबल फॉर्म करनी पड़ेगी लाइक this, ठीक है। आपने यहाँ पे जो है सारी एक्स की वैल्यूज रख ली, ये हमारी एक्स की वैल्यू होगी, ये वाई की वैल्यू होगी, और यहाँ पे जैसे हमें एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर की किसमें जरूरत पड़ेगी आपको, किसमें? वेरिएंस में, ठीक है, वेरिएंसेस में। एंड सिमिलरली वाई का अगर हमें कोवेरिएंस निकालना तो उसमें वाई की जरूरत पड़ेगी, वाई स्क्वायर की, और एक्स वाई का जो मल्टीप्लीकेशन है उसका सम किसमें जरूरत पड़ेगी? कोवेरिएंस, जो हमने अभी फॉर्मूला देखा था। तो इसलिए हमने एक्स का भी सम कर लिया, वाई का भी सम कर लिया, एंड एक्स स्क्वायर का भी सम कर लिया, वाई स्क्वायर का भी सम कर लिया और एक्स वाई का भी सम कर लिया। मतलब कि यहाँ पे जस्ट एक्स की वैल्यू जैसे सिक्सटी फाइव है तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर करोगे, मतलब कि सिक्सटी फाइव का स्क्वायर करोगे तो आपके पास जो है ये वाली वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। सिमिलरली आप क्या करोगे, सिक्सटी सिक्स का स्क्वायर करोगे, सिक्सटी सिक्स का स्क्वायर करोगे तो आपके पास कौन सी वैल्यू आ जाएगी, ये वाली। एंड सेम हम वाई के लिए निकालें कि सिक्सटी सेवन का स्क्वायर करोगे तो आपके पास ये वाली वैल्यू आ जाएगी, एंड सिक्सटी एट का स्क्वायर करोगे तो आपके पास जो है ये वाली वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमने सारी वैल्यूज को कैलकुलेट करके इनका सम कर दिया लास्ट में। एंड दूसरा हमें क्या चाहिए, एक्स एंड वाई का जो है मल्टीप्लीकेशन चाहिए, क्योंकि आपका ये कहाँ यूज हो रहा था, कोवेरिएंस में, ठीक है, जो हमने यहाँ पे देखा था। मल्टीप्लीकेशन के बाद सम, तो हमने यहाँ पे जो है इनका मल्टीप्लाई कर लिया पहले, मतलब कि sixty five into sixty seven, मतलब जो फर्स्ट फर्स्ट ऑब्जर्वेशन है इनका मल्टीप्लीकेशन करके फिर इनका यहाँ पे लिख दिया हमने। सिमिलरली हम सिमिलर ऑब्जर्वेशन टू के लिए कर लेंगे sixty six into sixty eight, तो इंटू ये हमारा आ जाएगा फोर फोर एट एट। तो अब हमें क्या चाहिए, इनका सम चाहिए, तो हमने वो सम इसका लास्ट में लिख लिया, ठीक है। तो हमने सारी वैल्यूज यहाँ पे निकाल ली है, एक्स का सम भी निकाल लिया है, वाई का सम भी निकाल लिया है, एक्स स्क्वायर का भी, वाई स्क्वायर का भी एंड ऑन, ठीक है। तो अब हमें क्या चाहिए यहाँ पे, जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि हमें क्या निकालना है, मीन निकालना है, X bar and Y bar. तो एक्स बार आपका कैसे निकालना है, one by N summation X I, ठीक है, I going from one to N, जितनी भी यहाँ पे ऑब्जर्वेशन आपको गिवन, तो ऑब्जर्वेशन कितने हैं, one two three four five six seven eight, eight observation आपके पास गिवन है, तो मतलब कि one by eight into X I का सम, एक्स आई का सम आपके पास कितना है यहाँ पे फाइव फोर फोर, मतलब कि सिंपली यहाँ पे लिख देती हूँ one by eight into five four four, ठीक है। तो ये जो है इससे आपका क्या निकल जाएगा, वेरिएंस, वो एक्स बार निकल जाएगा। सिमिलरली आप वाई बार निकालोगे, फिर हम सब वैल्यूज को जो है फॉर्मूले में पुट कर देंगे, ओके। तो गाइज ये होता है हमारा फॉर्मूला, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या क्या जरूरत पड़ेगी वो मैंने अभी आपको बताया। तो सबसे पहले हम एक्स बार निकाल लेंगे लाइक this. सिमिलरली हमारा निकल जाएगा वाई बार, जो कि हमारा आ रहा है सिक्सटी नाइन, मतलब कि वाई का जो सम था यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव फाइव टू, ये आप देख रहे हो यहाँ पे, ठीक है, ये फाइव फाइव टू वाई का सम है, डिवाइड कर देंगे टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा निकल जाएगा वाई बार। एंड सिमिलरली आप निकालोगे आप वेरिएंस, तो वेरिएंस का फॉर्मूला क्या होता है, अगर हम एक्स के रिस्पेक्ट में देख रहे हैं तो वो हमारे पास फॉर्मूला होता है one by N sigma X square minus X bar का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये जो है हमारे पास वेरिएंस का फॉर्मूला होता है, तो इससे हम सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट कर देंगे। मतलब ये जो सिंपल है एक्स बार का होल स्क्वायर, तो मतलब कि सिक्सटी एट का यहाँ पे होल स्क्वायर करके आपने निकाला है और यहाँ पे वैल्यूज पुट करके निकाली है, ठीक है। सिमिलरली आप यहाँ पे वेरिएंस निकालोगे वाई एक्स, वाई जो हमारे पास वैल्यूज है सन्स वाली, ठीक है, तो उसका हमारे पास आ जाएगा five point five and X का आया है फोर पॉइंट फाइव।
तो अब आप देख रहे हो कि हमने सारी वैल्यूज़ यहाँ पे निकाल ली। अब हमें जस्ट क्या करना है, फॉर्मूले में पुट करना है। तो फॉर्मूला जो है आपका ये होता है कि R is equal to covariance, जो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है, अपॉन में सिग्मा एक्स सिग्मा वाई। तो यहाँ पे जो है कोवेरियंस आपको चाहिए, तो कोवेरियंस का फॉर्मूला क्या होता है, one by N sigma X Y minus X bar Y bar, ठीक है, X bar Y bar upon में सिग्मा एक्स सिग्मा वाई, जो कि हमने ऑलरेडी निकाले, तो यहाँ पे फॉर्मूला हमें निकालने की जरूरत नहीं है। तो मतलब कि इसका हम जो है स्क्वायर रूट कर देंगे, ठीक है, सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई का। ओके, तो गाइज इस तरीके से हमारा निकल जाएगा ये। अब यहाँ पे सिंपली आपको क्या कर देना है, कोवेरियंस की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, सिग्मा एक्स वाई, मतलब कि पहले आपको एक्स वाई का जो है सम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो सम आएगा आपके पास, एक्स वाई का सम कितना है, three seven five six zero, ठीक है। तो ये कितना है हमारे पास, ठीक है, अपोन में हम क्या कर देंगे एन, एन हमारे पास कितना था, एट था, minus X bar into Y bar, तो एक्स बार वाई बार मतलब कि sixty eight into sixty nine, ठीक है, sixty eight into sixty nine divided by आपका क्या हो जाएगा, sigma X sigma Y, that is four point five into five point five का स्क्वायर रूट, because आपके एक्स बार वाई जो वेरिएंसेस थे वो ये वाले थे, ठीक है। आपको यहाँ पे लिखना है स्टैंडर्ड डेविएशन, तो आपका वो इस तरीके से सोल्व हो जाएगा। तो इसकी जो वैल्यू आती है ना मेरे पास, वो आती है zero point six zero three के अप्रोक्स। तो ये जो हमारी वैल्यू आई है वो किसकी वैल्यू है यहाँ पे, कोरिलेशन कोफिशिएंट की, ठीक है। अब आपने एक चीज नोटिस करी होगी कि मैम इसमें ना बहुत टाइम लग रहा है हमें सोल्व करते हुए, इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज को ऐड करना, इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज को फिर सम करके लिखना, ठीक है, मल्टीप्लाई करना, मतलब पूरा कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर रहा है कि एक्स स्क्वायर निकालना, वाई स्क्वायर निकालना। तो इसलिए हमारे पास क्या है, एक शॉर्टकट मेथड आया जो आपने लास्ट थ्योरम पढ़ी थी, ठीक है। अगर आपने वो थ्योरम नहीं देखी तो प्लीज वो वाली थ्योरम देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है वो वाली थ्योरम, ठीक है, कि हमारा अगर हम कुछ चेंज करते हैं वैल्यूज में तो वो हमारी इंडिपेंडेंट होती है या नहीं होती, मतलब ओरिजिन या स्केल में अगर हम चेंज करते हैं तो वो जो कोरिलेशन आता है उस पर कुछ इफेक्ट पड़ता है नहीं पड़ता, वो वाली थ्योरम हमने करी थी लास्ट लेक्चर में, ठीक है। तो वो एक बार आप देख लेना, उसके बेसिस पे हमारा जो ये शॉर्टकट वाला मेथड है वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो इसमें देखो सिंपली क्या होगा आपके पास, शॉर्टकट मेथड में to calculate the correlation coefficient we have to find the covariance, मतलब सेम आपका ये हो जाएगा कि हमें निकालना पड़ेगा ही। तो अब यहाँ पे देखो सिंपली एक्स वाई की वैल्यूज आपकी ये वाली है, राइट। अब हमें क्या करना है यहाँ पे, जैसे हमने यू और वी में थ्योरम प्रूव करी थी लास्ट वाली, ठीक है, सिमिलरली हम ये वाला कर लेंगे कि यू आप कैसे निकालोगे, आप कुछ चेंज कर रहे हो इसको ओरिजिन में, ठीक है, वैल्यूज में। तो एक्स आपके पास नॉर्मली था, माइनस हमने एक ऐसा नंबर चूज करना है जैसे हमने वहां पे एक्स माइनस ए करके चूज करा था, ठीक है। सिमिलरली हम यहाँ पे कुछ एक नंबर आर्बिट्रेरी चूज कर लेंगे जो इन बिटवीन होगा एक्स की वैल्यूज में।
तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है एक्स की वैल्यूज में कि 68 या 67 के अप्रोक्स में कुछ ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे चूज कर लिया 68, आप 67 भी चूज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने ले लिया 68। तो आप यहाँ पे सारी यू की वैल्यू निकालो, जैसे हम मीन मीडियन उसमें नहीं करते थे कि हम कुछ शॉर्टकट मेथड अप्लाई करते, स्टेप डेविएशन मेथड, ठीक है, ये सारे मेथड हम अप्लाई कर रहे थे। तो इसमें भी आपको सिमिलर थोड़ा उसी वे में जाना है। तो आपका यहाँ पे वी भी निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू ना बहुत बड़ी बड़ी वैल्यूज गिवन है मुझे, तो यहाँ पे मुझे कुछ सॉर्ट करके निकालना पड़ेगा, इसलिए जो हमारा मेथड है वो शॉर्टकट मेथड हम इसको बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके वी कैसे निकल जाएगा, वाई माइनस सिक्सटी नाइन। तो मैंने वाई की जो यहाँ पे देखो, अब आप बोलोगे मैम वाई में तो कोई 69 है ही नहीं, तो मैंने यहाँ पे क्या करा है कि यहाँ पे आपके पास दो वैल्यूज है, 68 एंड सिक्सटी, अ, 72, ठीक है। तो इनमें से मैंने कुछ एक बीच की वैल्यू चूज कर ली है कि भाई मैं इसको ना 69 ले लेती हूँ, वो मेरे लिए सही फिट बैठेगा। तो आप जब 69 लेते हो तो इसको सब्ट्रैक्ट करके सारी वैल्यूज निकाल लोगे। तो u की वैल्यू मेरे पास क्या आ जाएगी, x minus sixty eight, that is first observation पहले आप ले रहे हो, तो 65 माइनस पहली ऑब्जर्वेशन के लिए 65 minus sixty eight that is minus three, तो माइनस थ्री जो है मेरा यहाँ पे आ गया, ठीक है। नेक्स्ट 66 माइनस सिक्सटी, अ, एट, तो आपका ये कितना आ जाएगा माइनस एट, मतलब कि 66 minus sixty eight that is minus two, तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। सिमिलरली आप सारी वैल्यू जो है कैलकुलेट कर लोगे। अब ऑब्वियसली मुझे यू बार भी चाहिए होगा तो मेरे को सम भी करना पड़ेगा, तो इनका जो सम आएगा ना यू वाली टर्म्स का, वो आपके पास आ जाएगा यहाँ पे जीरो, ठीक है। एंड सेम अगर आप वी के लिए कैलकुलेट करोगे, वी के लिए बस वाई की वैल्यूज लेनी है, तो मतलब 67 माइनस सिक्सटी नाइन, तो 67 माइनस सिक्सटी नाइन फर्स्ट ऑब्जर्वेशन के लिए माइनस टू, तो यहाँ पे माइनस टू आ जाएगा मेरा। नेक्स्ट 68 है, यहाँ पे 68 माइनस यहाँ पे कितना हो जाएगा 69, तो मतलब एक ही माइनस हो रहा है तो माइनस वन। सिमिलरली आप सारी वैल्यूज यहाँ पे एक्स की तरह कैलकुलेट कर लोगे और सेम आप सम निकालोगे तो वो हो जाएगा मेरे पास जीरो, ठीक है। तो अब आपको एक चीज तो पता चल रहा है कि अगर मैं यहाँ पे x bar sorry u bar and v bar निकालूं तो मेरे पास जीरो आएगा। जीरो क्यों आएगा, क्योंकि यू का सम जो है वो मेरे पास जीरो आ रहा है, वी का सम जो है वो भी जीरो आ रहा है, ठीक है। तो मेरे पास जो मीन है यू और वी के वो जीरो आने वाले हैं, तो मेरी आधी कैलकुलेशन तो यहीं पे खत्म हो गई। नेक्स्ट आपके पास you square निकालोगे, we square निकालोगे, किसके लिए, वेरिएंसेस के लिए, ठीक है। और यहाँ पे you we निकालोगे किसके लिए, कोवेरिएंस के लिए। तो सेम आपने यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई कर देना है कि भाई अब जैसे ये तो मेरा था किसके लिए, एक्स वाई के लिए, सिमिलर मेरा फॉर्मूला हो जाएगा covariance of u comma v upon में sigma u sigma v v, ठीक है। तो यहाँ पे कोवेरिएंस के लिए फॉर्मूला मेरा क्या हो जाएगा, one by n sigma, uh, u v minus क्या हो जाएगा यहाँ पे यू का बार वी का बार अपॉन में सिग्मा you sigma we, इसका स्क्वायर, मतलब इसका अगर मैं स्क्वायर लगाती हूँ ऐसे तो, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास सेम वैल्यूज आ जाएगी, ये तो आपका जो है पूरा जीरो हो गया। तो sigma u v, sigma u v मतलब कि ये जो मेरा लास्ट में आ रहा है ये कितना है?
ठीक है, तो यहाँ पे मेरे पास कितना आ जाएगा ये सिम, सिंपली बिल्कुल कि वन बाय एट, एट मेरे पास ऑब्जर्वेशन है टोटल, यूवी कितना है twenty four minus zero upon में सिग्मा यू, मतलब कि जो आप वेरिएंस निकाल रहे हो यहाँ पे, ठीक है, तो ये आपके पास आ जाएगा कितना thirty six and thirty four आपको गिवन है ओनली, ठीक है, तो आप इसके अकॉर्डिंग बस ये निकाल के वेरिएंसेस को, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन को आप कैलकुलेट कर दोगे, ये भी मेरे पास सेम ही आएगा four point five and five point five, तो इसका स्क्वायर रूट कर दोगे आप, तो ये जस्ट आठ तीन चौबीस, तो थ्री अपॉन में क्या हो गया root four point five into five point five, ठीक है, तो इसकी वैल्यू भी मेरे पास अप्रोक्स आएगी zero point six zero three. ये आपका हो गया कोरिलेशन। तो आप चाहे शॉर्टकट मेथड से निकालो या फिर लंबे वाले डायरेक्ट मेथड से निकालो, बात एक ही है, बट डायरेक्ट मेथड थोड़ा आपका टाइम कंज्यूमिंग है और उसमें कैलकुलेशन इतनी सारी कहीं मिस्टेक हो सकती है, तो बेटर है कि आप जो है शॉर्टकट वाला मेथड जो है अप्लाई करो। ओके सो गाइस इसमें हमें यही देखना था। आई होप आपको ये एग्जाम्पल बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। एंड अगर आपको कुछ डाउट आया तो प्लीज कमेंट कर देनी, कर देना कि कौन से पार्ट में आपको डाउट आया, ताकि वो जो पार्ट है वो मैं आपको कमेंट के थ्रू समझा सकूँ, ठीक है। So yeah guys that's all about today's lecture and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.